aam aadmi party ने अब महारत हासिल कर ली है। झूठ बोलो, अनर्गल आरोप लगाओ, हिट एंड रन करो, ड्रामा कार्ड खेलो, विक्टिमहुड कार्ड खेलो और डाइवर्ट करके निकल जाओ। जिस प्रकार से पुराने आरोपों को ही फिर से नया स्वरूप देकर परोसा जा रहा है। इससे पहले भी उन्होंने आरोप लगाया था साढ़े चार किलो वजन घटा है, पर तब भी पता चला था वजन घटा नहीं, बढ़ा था। तथ्य क्या है जो मीडिया के माध्यम से सामने आए हैं? जब Arvind Kejriwal अप्रैल में जेल में गए, तब से लेकर जब तक उनको अंतरिम राहत नहीं मिली, उनका वजन तो एक किलो बढ़ गया था। जब उनको कैंपेनिंग के लिए मई में अंतरिम राहत मिली और जून दो तक वो कैंपेनिंग कर रहे थे, तब उनका वजन लगभग तिरसठ दशमलव पांच किलो हो गया, 63.5 केजीज हुआ। उसके बाद अब जो मीडिया ने दिखाया है कि 14 जुलाई को जब उनका वजन किया गया तो वो घटकर 61.5 केजीज हुआ है। कहीं पर भी आठ, साढ़े आठ, नौ किलो वजन नहीं घटा है। और ये भी जो वजन मामूली सा कम हुआ है, क्या उसके पीछे कारण यह है कि Arvind Kejriwal ने जब से वो कैंपेनिंग के बाद जेल में फिर से आए हैं, उन्होंने खाना लेना बंद कर दिया है, शायद इसीलिए ताकि वो वजन घटे और बीमारी का बहाना बना जाए, बनाया जा सके और विक्टिमहुड कार्ड खेला जा सके। हमने देखा है ना कि किस प्रकार से मीठा खाना भी खाया जा रहा था ताकि शुगर लेवल को स्पाइक किया जा सके। एक मेडिकल बोर्ड है एम्स की जो लगातार मॉनिटर करती है Arvind Kejriwal की सेहत को और टाइम टू टाइम डाइट और मेडिसिन प्रिस्क्राइब करती है। सुनीता केजरीवाल जी भी उनके संपर्क में है और तिहाड़ जेल तो पूरा aam aadmi party के तहत आता है। तो क्या ये आरोप ये लगाया जा रहा है कि aam aadmi party की सरकार ही उनकी सेहत के साथ खिलवाड़ कर रही है? देखिए, बिना सिर पैर के आरोप लगाना और फिर जाकर अरुण जेटली जी से जैसे उन्होंने माफी मांगी थी, गडकरी जी से माफी मांगी थी, नाक रगड़कर कई बार माफी मांगी थी, ये इनका पुराना चरित्र बन चुका है। aam aadmi party को अपनी इन हरकतों से बाज आना चाहिए और दिल्ली में जो फैली अव्यवस्था है उसके ऊपर और अपने भ्रष्टाचार के ऊपर जवाब देना चाहिए।